नमस्कार। विज्ञान और इंजीनियरिंग विषयों में रुचि बनाने और विषय समझ को मजबूत बनाने के लिए शुरू किए गए ShreeDevi Classes यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर आपका स्वागत है। हमारी प्लेलिस्ट इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग और क्लास ट्वेल्थ की फिजिक्स में आज जानते हैं अल्टरनेटिंग करंट circuit में एक series R L C circuit को किस तरह से एनालाइज करते हैं और समझते हैं कि दोनों रिएक्टिव एलिमेंट इंडक्टर और कैपेसिटर की वोल्टेज जब एक दूसरे के साथ opposite phase में आकर सब्ट्रैक्ट होती है और resistance की वोल्टेज के साथ पाइथागोरस कैलकुलेशन होती है तो complex impedance की कैलकुलेशन से वोल्टेज और करंट के मैग्नीट्यूड्स और करंट और वोल्टेज के बीच में phase difference Angle किस तरह से कैलकुलेट किए जाते हैं। इस लर्निंग वीडियो के नोट्स एक पी पी टी के रूप में डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल हैं, जहां से आप इन्हें स्टडीज में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये लर्निंग काम पसंद आए तो इसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। शुरू करते हैं। अल्टरनेटिंग करंट सप्लाईज में एक series R L C circuit को एनालाइज करने के लिए हम चार्ल्स स्टीमेंट्स की phasor अलजेब्रा अप्रोच का इस्तेमाल करेंगे और उस अप्रोच से हम वोल्टेज के इफेक्टिव आर एम एस magnitude और करंट के इफेक्टिव आर एम एस magnitude में V is equal to I Z, Z जहां complex impedance है वो रिलेशन प्राप्त करेंगे और करंट और वोल्टेज के बीच में phase difference की भी कैलकुलेशन कर लेंगे। हमें दिए गए circuit में एक प्योर resistance जिसकी वैल्यू आर ओम है, उसके साथ series में एक pure inductance एल हेनरी का कनेक्ट है और साथ में एक सी फेरड का कैपेसिटर भी circuit में सप्लाई वोल्टेज के साथ इस तरह से कनेक्ट है कि इन सब के साथ एक ही करंट फ्लो पाथ है और इस तरह के circuit को हम एक R L C series circuit कहते हैं। एक R L C series circuit में resistance का करंट, इंडक्टर का करंट और कैपेसिटर का करंट एक समान है और वो कॉमन करंट को अगर हम आई कहें तो आई को जो कि कॉमन है एक रेफरेंस क्वांटिटी मानते हुए, जीरो phase का अल्टरनेटिंग सिग्नल मानते हुए वोल्टेज का ट्रिग्नोमेट्रिक एक्सप्रेशन या phasor पोजीशंस निकालकर हम करंट और वोल्टेज में रिलेशनशिप और ये करंट और वोल्टेज के बीच में phase difference की कैलकुलेशन करेंगे। हमने यहाँ एक नॉन inductive आर ओम के resistance को एक आइडियल एल हेनरी की inductive कॉइल के साथ एक प्योर कैपेसिटर सी फेरेड के साथ series में इस तरह से एक साइनोसॉइडल वोल्टेज सोर्स से कनेक्ट किया है कि इन सब के बीच में करंट फ्लो का एक ही पाथ है और ये कॉमन करंट को हमने एक रेफरेंस स्टैंडर्ड साइनोसॉइडल वेव मान ली है जिसका टी जीरो पे इंस्टेंटेनियस वैल्यू जीरो है और वो साइनोसॉइडल अपना Magnitude और डायरेक्शन बदलते हुए अपनी साइकिल्स अल्टरनेट करती है। जब एक ही करंट resistance इंडक्टर और कैपेसिटर में फ्लो होता है तो resistance इंडक्टर और कैपेसिटर के अक्रॉस ये जो वोल्टेज है we are, V L और वी सी वो करंट के साथ अलग अलग phase कंडीशंस में होती हैं। resistance में करंट और वोल्टेज सेम phase में, अर्थात करंट का जीरो, वोल्टेज का जीरो या वोल्टेज का पीक और करंट का पीक एक ही टाइम कंडीशंस पे आ रहा है। वहीं इंडक्टर में वोल्टेज circuit के करंट से नब्बे डिग्री लीड करती है। करंट का पॉजिटिव पीक समय में कुछ देर बाद आता है जबकि वोल्टेज अपने पॉजिटिव पीक के साथ ही शुरू करती है। वहीं कैपेसिटर में जो वोल्टेज है वो circuit के करंट या कैपेसिटर के करंट से नब्बे डिग्री लैग करती है। वोल्टेज कुछ समय बाद जो अपना जीरो क्रॉस इंस्टेंट बनाती है वो बाद में आता है, जबकि यही स्थिति करंट की टी जीरो पे ही आ गई है। एक R L C series circuit को हम स्टीमेंट्स की phasor अलजेब्रा से जब एनालाइज करते हैं तो एक phasor diagram बनाते हैं। यहाँ series में जुड़े हुए resistance, इंडक्टर और कैपेसिटर में करंट कॉमन है, तो हम इस कॉमन करंट को एक रेफरेंस phasor लेकर उस phasor की पोजीशन हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे ले लेंगे, अर्थात घूमते हुए इस ऑरेंज कलर के करंट phasor को हम हॉरिजॉन्टल रेफरेंस एक्सिस पे रोककर समय को फ्रीज कर देंगे और समय की फ्रीज कंडीशंस पे resistance, इंडक्टर और कैपेसिटर की वोल्टेजेस की क्या पोजीशन है उन्हें प्राप्त करेंगे। क्योंकि करंट को हमने हॉरिजॉन्टल रेफरेंस पे रोक लिया है, रेफरेंस phasor बना दिया है, तो ये जो ऑरेंज वेव है जो टी जीरो पे जीरो इंस्टेंटेनियस Magnitude से अपना साइनोसॉइडल वेरिएशन कर रही है वो करंट की वेव फॉर्म हो गई है। और एक resistance में करंट और वोल्टेज सेम phase में होती हैं, तो करंट का पॉजिटिव पीक और वोल्टेज का पॉजिटिव पीक एक ही इंस्टेंट पे आएंगे। इन दोनों का जीरो क्रॉस एक ही समय क्षण पर आने पर वोल्टेज जब पोलैरिटी बदल रहा है ठीक उसी क्षण करंट भी अपनी डायरेक्शन बदल रहा है, तो हम कहते हैं कि करंट और वोल्टेज सेम phase में है। और ऐसी वोल्टेज जो करंट के सेम phase में है उसे हमने एक phasor से रिप्रेजेंट कर देना है जो करंट के साथ पैरेलल अलाइंड रहेगा, और जब current anti clockwise direction में ओमेगा वेलोसिटी से रोटेट करेगा तो ये वोल्टेज phasor भी उसके बिल्कुल अलाइंड होकर रोटेशंस करेगा। और हमें पता है करंट की मैक्सिमम इंस्टेंटेनियस Magnitude और वोल्टेज की मैक्सिमम इंस्टेंटेनियस वैल्यू में ओम्स लॉ रिलेशन है V M is equal to I M R. और अगर इस इक्वेशन में दोनों तरफ मैं रूट टू का डिवीजन कर दूं तो आर एम एस वोल्टेज जो resistance के अक्रॉस आती है वो circuit के आर एम एस करंट और resistance की ओमिक वैल्यू के प्रोडक्ट के बराबर है। तो वोल्टेज और करंट resistance में सेम phase में है और वोल्टेज और करंट में V is equal to I R relation है। एक इंडक्टर में जो वोल्टेज है करंट के टाइम के साथ परिवर्तन की दर से पैदा होती है V is equal to L D I by D T. जिस समय करंट अपनी जीरो वैल्यू से पॉजिटिव पीक की तरफ बढ़ रहा है उसमें पॉजिटिव रेट ऑफ चेंज है, उस समय इंडक्टर की वोल्टेज भी पॉजिटिव है और करंट के तेज बदलाव के दौरान वोल्टेज की Magnitude ज्यादा है और पीक करंट कंडीशंस पे जब करंट में बदलाव जीरो हो गया है तो वोल्टेज की इंस्टेंटेनियस Magnitude जीरो हो गई है। जिस समय करंट पॉजिटिव पीक से नेगेटिव पीक की तरफ लगातार घटता है उसमें D I by D T negative है, इंडक्टर की वोल्टेज भी नेगेटिव होगी। जिस समय करंट में सबसे तेज नेगेटिव परिवर्तन है जीरो क्रॉस के समय, उस समय वोल्टेज का इंस्टेंटेनियस Magnitude नेगेटिव पीक हो गया है और एक बार फिर जब करंट में पॉजिटिव चेंज हुआ है तो वोल्टेज पॉजिटिव हो गई है। और आप देखेंगे कि करंट और वोल्टेज में एक नब्बे डिग्री का phase difference है और करंट के पीक से वोल्टेज का पीक समय में पहले आता है, वोल्टेज लीड कर रहा है, करंट लैग कर रहा है। तो हम phasor नोटेशन में leading phase को एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में शो कर सकते हैं और कह सकते हैं कि करंट phasor जिसे हमने हॉरिजॉन्टल रेफरेंस पे लिया है उससे इंडक्टर की वोल्टेज नब्बे डिग्री लीड कर रही है और मैक्सिमम वैल्यूज जो वोल्टेज और करंट की है उनमें रिलेशन है V M is equal to I M omega L। अगर हम रूट टू का डिवीजन कर दें तो आर एम एस वैल्यू में ये रिलेशन हो गया, इंडक्टर की voltage is equal to circuit current into omega L। इस ओमेगा एल क्वांटिटी को हम एक नया नाम दे देते हैं inductive reactance. इसकी यूनिट resistance की भांति ही ओम है। जब करंट और वोल्टेज में नब्बे डिग्री का difference होता है तो एक क्वार्टर में बढ़ते करंट के समय इंडक्टर ने अपने मैग्नेटिक फील्ड में जो energy स्टोर की है वही दूसरे क्वार्टर में घटते करंट के समय रिलीज हो जाती है और स्टोर और रिलीज के दौरान नेट energy कंजम्पशन या एवरेज पावर ऐसे circuit की जीरो है। तो ऐसा circuit एलिमेंट जो करंट फ्लो के लिए वोल्टेज की डिमांड तो करता है लेकिन पावर कंजम्पशन नहीं करता, उसे हम रिएक्टिव एलिमेंट कहते हैं। इंडक्टर का रिएक्टिव इफेक्ट है उसे हिंदी में हम प्रेरणिक प्रतिघात और अंग्रेजी में inductive reactance कहते हैं और इसकी value omega radian per second में, एल हेनरी में है तो ओमेगा एल प्रोडक्ट की यूनिट ओम होगी। एक कैपेसिटर में प्लेट्स के ऊपर चार्ज और प्लेटों के बीच में विभवांतर प्रोपोर्शनल होते हैं और जब हम कैपेसिटर के अक्रॉस वोल्टेज बदलते हैं तो प्लेटों पर चार्ज बदलने से कैपेसिटर जिस circuit में जुड़ा हुआ है उस circuit में करंट का फ्लो होता है, या हम कह सकते हैं कि करंट के फ्लो से कैपेसिटर की प्लेट्स पे चार्ज बदलते हैं और चार्ज बदलने से वोल्टेज बदलती है। जिस समय वोल्टेज नेगेटिव पीक से पॉजिटिव पीक बदल रही है, चार्ज में एक पॉजिटिव चेंज से टाइम के साथ जो positive rate of charge flow है उससे करंट पॉजिटिव बनता है और जिस समय वोल्टेज में सबसे तेज समय के साथ परिवर्तन हो रहा है उस समय इंस्टेंटेनियस करंट पीक magnitude पे है। कैपेसिटर circuit में करंट और वोल्टेज के बीच में नब्बे डिग्री का phase difference जनरेट हो गया है। करंट अपने पॉजिटिव पीक पे है और वोल्टेज इस समय जीरो क्रॉस करने की पोजीशंस पर आ गया है। वोल्टेज का पीक बाद में आता है, करंट का पीक समय में पहले आ गया है, तो हम कहते हैं कि कैपेसिटर में करंट लीड करता है और जो phasor लीड करता है उसे हम एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रिप्रेजेंट करते हैं, क्योंकि series R L C circuit में हमने करंट को रेफरेंस phasor लिया है। कैपेसिटर वोल्टेज करंट से नब्बे डिग्री पीछे lagging phase में है, वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में नब्बे डिग्री Angle पे यहाँ अपनी phasor लोकेशन रखेगा। हम करंट की आर एम एस magnitude और कैपेसिटर के अक्रॉस आर एम एस voltage में V is equal to I X C relation प्राप्त कर चुके हैं और यहाँ ये capacitive reactance one over omega C है, जहां ओमेगा मेरी सप्लाई की एंगुलर फ्रीक्वेंसी और सी फेरेड में कैपेसिटेंस की वैल्यू है। ध्यान रहे एक्सएल में ओमेगा एल न्यूमरेटर में थे जबकि एक्सी में one over omega C, omega और सी दोनों डिनोमिनेटर में है, लेकिन एक्सएल भी ओम में है, एक्सी भी ओम में है और ये ओम वैल्यू को हम resistance के बजाय रिएक्टेंस इसलिए कहते हैं क्योंकि जब circuit में करंट और वोल्टेज के बीच में नब्बे डिग्री का phase difference होता है तो बढ़ती वोल्टेज के समय कैपेसिटर energy को स्टोर करता है और जो energy उसने स्टोर की वही घटती वोल्टेज के समय रिलीज हुई। पूरे साइकिल पीरियड में नेट energy कंजम्पशन या एवरेज पावर जीरो होने के कारण ऐसे circuit एलिमेंट को हम रिएक्टिव एलिमेंट कहते हैं और रिएक्टिव एलिमेंट की प्रॉपर्टी को हम जो करंट के प्रोपोर्शनल वोल्टेज डिमांड करता है, रिएक्टेंस कहते हैं, और कैपेसिटर के रिएक्टेंस को एक्सी को अंग्रेजी में हम capacitive reactance और हिंदी में धारितीय प्रतिघात कहते हैं। अगर हम series R L C circuit में किरचॉफ का वोल्टेज लॉ लगाएं तो कह सकते हैं कि सप्लाई वोल्टेज का डिवीजन resistance, इंडक्टर और कैपेसिटर की वोल्टेज के रूप में होगा, या resistance, इंडक्टर और कैपेसिटर की वोल्टेज का phasor सम मेरी सप्लाई वोल्टेज की phasor magnitude के बराबर होगा। ध्यान रहे phasor rotating vectors हैं, लेकिन हम स्टडी की कन्वीनियंस के लिए समय को फ्रीज कर लेते हैं और फ्रीज कंडीशन पे rotating phasor रुककर vectors बन जाते हैं। हम टाइम को उस इंस्टेंट पे रोकेंगे जिस समय करंट हमारा हॉरिजॉन्टल रेफरेंस लाइन पे हो, और करंट जब रेफरेंस phasor बन जाएगा तो करंट आर एल सी तीनों में कॉमन है, तो करंट के साथ इंडिविजुअल resistance, इंडक्टर, कैपेसिटर के जो वोल्टेज के रिलेशन है उनसे इन phasor की पोजीशन हमें मालूम हो जाएगी, और इन फेजर्स को हम vector की जैसे जब कैलकुलेट करेंगे तो अभी पाएंगे कि ये जो मेरे दोनों रिएक्टिव एलिमेंट हैं इंडक्टर और कैपेसिटर, उनकी वोल्टेज वी एल और वी सी आपस में ऑपोजिट phase में आएगी और ऑपोजिट phase के phasor समेशन के दौरान न्यूमेरिकली सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे और उनके सब्ट्रैक्शन से एक नेट रिएक्टिव वोल्टेज जनरेट होगी, और नेट रिएक्टिव वोल्टेज और resistance की वोल्टेज की phasor कैलकुलेशन हम नब्बे डिग्री Angle पे vector होने के कारण पाइथागोरस से करेंगे और उस कैलकुलेशन से हमें करंट और वोल्टेज में रिलेशनशिप मालूम हो जाएगी। लेकिन ध्यान रहे कि ये L और C की वोल्टेज L के और C के रिएक्टिव इफेक्ट, inductive reactance और capacitive reactance, प्रेरणिक प्रतिघात और धारतीय प्रतिघात पर निर्भर करती हैं, और इन प्रतिघात के मान न केवल हेनरी और फैराड में मेरे इंडक्टर और कैपेसिटर की वैल्यूज पे डिपेंड करते हैं, साथ में वो सप्लाई की फ्रीक्वेंसी पे भी डिपेंड करते हैं। तो मेरे एक circuit में करंट और वोल्टेज में क्या रिलेशन रहेगी वो फ्रीक्वेंसी पे भी डिपेंड करेगी। R L C series circuit में आर, एल और सी की phasor voltage sum supply voltage है, और क्योंकि series circuit में कॉमन करंट है तो कॉमन करंट को हमने हॉरिजॉन्टल रेफरेंस लाइन पे एक ऐसा phasor ले लिया कि इसकी कंपैरिजन में हम दूसरे वोल्टेज phasor की पोजीशंस को पता कर सकते हैं, और हमने जाना कि resistance में जो वोल्टेज है वो करंट के सेम phase में है, इंडक्टर में वोल्टेज करंट से नब्बे डिग्री एंटी क्लॉकवाइज लीड करती है और कैपेसिटर की वोल्टेज करंट से नब्बे डिग्री लैग करती है। हमने कभी याद करने के लिए सीखा था कि कैपेसिटर और करंट दोनों की स्पेलिंग में जो मिलान हो रहा है वो बता रहा है कि कैपेसिटर में करंट आगे है तो इंडक्टर में उल्टा है, वहां करंट पीछे है। तो हम करंट को हॉरिजॉन्टल रेफरेंस में लेके resistance की वोल्टेज को करंट की सेम phase में, इंडक्टर की वोल्टेज को नब्बे डिग्री लीड पोजीशन में और कैपेसिटर की वोल्टेज को करंट से नब्बे डिग्री लैग पोजीशन में जब इंडिकेट करते हैं तो हम पाते हैं कि L की वोल्टेज और C की वोल्टेज ऑपोजिट डायरेक्शन के फेजर्स हो गए हैं। और अब यहाँ बड़े वोल्टेज magnitude से छोटा magnitude जुड़ने के बजाय जब हम इसके सिर पे कैपेसिटर की वोल्टेज की पूंछ रख के और रिजल्टेंट vector निकालना चाहेंगे तो हम पाएंगे कि जो रिजल्टेंट वोल्टेज है, L की वोल्टेज और C की वोल्टेज, वो न्यूमेरिकली difference होके V L और V C बड़े में से छोटे का difference होके net reactance voltage आ गई है, जैसा कि यहाँ दिख रहा है। हमने पाया कि एक series R L C circuit में जो दोनों रिएक्टिव एलिमेंट है L और C, उनकी voltage out of phase opposite phase में थी और L की वोल्टेज C से जो ज्यादा थी, उन दोनों का difference net reactance voltage जब मैंने कैलकुलेट की तो ये L और C का एक कंबाइंड circuit एक inductive circuit जैसा बिहेव करने लग गया है, जिसकी net reactance voltage V X है और R की वोल्टेज और X की वोल्टेज एक दूसरे के साथ नब्बे डिग्री Angle पे जब हम vector समेशंस करेंगे तो R की वोल्टेज में जो L और C की वोल्टेज का difference जो net reactance voltage है वो हम ऐड करने के लिए R की वोल्टेज की हेड पे हम X की वोल्टेज का टेल रोककर जब हम R की वोल्टेज का टेल और X की वोल्टेज का ये हेड आपस में जोड़ देंगे तो हमें ये जो काली रेखा में डायगोनल आया है उससे रिजल्टेंट सप्लाई वोल्टेज मालूम हो जाएगी। और हमें मालूम है इस राइट Angle ट्राइंगल में ये जो डायगोनल है वो बेस और परपेंडिकुलर के साथ पाइथागोरस रिलेशन निकाल रहा है। ध्यान रहे ये जो Vx है net reactance voltage वो circuit में इंडक्टर की वोल्टेज और कैपेसिटर की वोल्टेज का न्यूमेरिक difference है, क्योंकि ये दोनों phasor आपस में ऑपोजिट डायरेक्शंस में आए थे और समेशन के दौरान ऑपोजिट डायरेक्शन के vector की न्यूमेरिक वैल्यू सब्ट्रैक्ट होके ये net reactance voltage आ गई है। R L C series circuit में जब करंट को रेफरेंस phasor ले लिया तो आर की वोल्टेज करंट की सेम phase में, एल की वोल्टेज करंट से नब्बे डिग्री आगे और सी की वोल्टेज करंट से नब्बे डिग्री lagging phasor पोजीशंस पे आ गई है। और हमें जो circuit दिया गया है उसमें एल के अक्रॉस जो वी एल वोल्टेज है वो सी की वोल्टेज से ज्यादा है, तो ऐसी स्थिति में ये ऑपोजिट डायरेक्शन के phasor का जो difference net reactance voltage है वो एल और सी की वोल्टेज का difference हो गया है और मेरी supply voltage diagonal base R की वोल्टेज और परपेंडिकुलर एल और सी की वोल्टेज के स्क्वायर के सम के साथ ये पाइथागोरस रिलेशन रखती है। दोनों तरफ स्क्वायर रूट लूं तो सप्लाई वोल्टेज का रिलेशन आर, एल और सी की वोल्टेज के साथ इस प्रकार का हो गया है। और मुझे मालूम है कि आर की वोल्टेज करंट के साथ I R, L की वोल्टेज I X L और सी की वोल्टेज I X C relation रखती है। ध्यान रहे एक्सएल की वैल्यू ओमेगा इंटू एल है और एक्ससी की value one over omega C है। और अगर मैं आर, एल और सी की वोल्टेज के करंट के साथ रिलेशन यहां सब्स्टिट्यूट कर लेता हूं, we are की जगह I R, V L की जगह I X L और वी सी की जगह आई एक्स सी रखा, तो ये आई स्क्वायर जो कॉमन है उसे अगर रूट से बाहर निकालूंगा तो वो आई के रूप में बाहर आ जाएगा और सप्लाई वोल्टेज का करंट के साथ ये स्क्वायर रूट में R square plus X L minus X C का स्क्वायर रिलेशन आया है। एक्सएल और एक्ससी inductive reactance और capacitive reactance का ये जो difference है इसे मैं नया नाम दे देता हूं net reactance, शुद्ध प्रतिघात, और परिपथ के प्रतिरोध और एल और सी के प्रतिघात का जो अंतर है शुद्ध प्रतिघात, उसकी जो पाइथागोरस कैलकुलेशन है वो एक वैसी ही कैलकुलेशन हो गई जैसे सरल आर एल circuit की कैलकुलेशन थी। और हमारे पास आर और एक्स से जेड आ गया है पाइथागोरस कैलकुलेशन से और V is equal to I Z relation आ गया है। ध्यान रहे जेड, आर और एक्स का पाइथागोरस कैलकुलेशन है। अगर आर तीनों में और एक्स चारों में तो जेड तीन और चार का जोड़ सात न होके पांच ओम आता है। एक बार अगर हमें circuit में आर एक्स मालूम हो, एक्सएल और एक्सी के difference से हम एक्स निकाल लेंगे तो जेड की कैलकुलेशन कर सकते हैं। जेड की वैल्यू से वी बटा जेड करके हम circuit के करंट निकाल सकते हैं और हम net reactance की वोल्टेज और resistance की वोल्टेज के रेशो को इस Angle का टेंजेंट समझ के करंट और वोल्टेज के बीच में टेन इनवर्स करके phase difference Angle भी कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर एक circuit में एल की वोल्टेज ज्यादा ना होके सी की वोल्टेज से कम हो तो क्या phasor कंडीशन होगी वो भी समझी जा सकती है। हमें R L C series circuit में जो कंडीशन दी गई है कि करंट फ्लो होने पे जो कैपेसिटर की वोल्टेज है वो इंडक्टर की वोल्टेज से ज्यादा है। ऐसी स्थिति में एक बार फिर जब हमने series में जो कॉमन करंट है उसे हॉरिजॉन्टल पोजीशन पे रेफरेंस phasor लिया तो आर की वोल्टेज करंट के सेम phase में, एल की वोल्टेज करंट से नब्बे डिग्री leading पोजीशन में और कैपेसिटर की वोल्टेज करंट से नब्बे डिग्री lagging पोजीशन पे हमने जब ड्रॉ की तो हमने देखा कि इंडक्टर की वोल्टेज और कैपेसिटर की वोल्टेज आउट ऑफ phase है और जो बड़ा magnitude है उससे जब छोटा magnitude मैंने सब्ट्रैक्ट किया तो net reactance voltage इस बार कैपेसिटिव नेचर की आ गई है। आर की वोल्टेज और net reactance की वोल्टेज का समेशन टोटल सप्लाई वोल्टेज आ जाएगा जो यहाँ साफ दिख रहा है, दोनों एक दूसरे के साथ परपेंडिकुलर हैं। तो मैं आर की वोल्टेज के ऊपर अगर ये net reactance voltage जोड़ देता हूं तो ये जो मेरा काला डायगोनल आया है वो आर की वोल्टेज के साथ net reactance voltage का vector या phasor समेशन हो गया है। तो हमें दिए गए आर एल सी circuit में करंट को हॉरिजॉन्टल रेफरेंस पे लेने के बाद आर की वोल्टेज उसके सेम phase में, एल की वोल्टेज करंट से नब्बे डिग्री आगे और सी की वोल्टेज करंट से नब्बे डिग्री पीछे आई और सी की वोल्टेज वी सी एल की वोल्टेज वी एल से ज्यादा है, तो इन दोनों का जो difference है ज्यादा में से कम का सब्ट्रैक्शन वो net reactance voltage हो गई और इन दोनों का ये समेशन मेरी सप्लाई वोल्टेज, resistance की वोल्टेज और net reactance voltage जो वी सी और वी एल का difference है उसके साथ एक पाइथागोरस कैलकुलेशन हो गई है। दोनों तरफ अगर मैं स्क्वायर रूट लूं तो मेरी सप्लाई वोल्टेज are की वोल्टेज और सी और एल की वोल्टेज के difference के साथ ये रिलेशन रखती है और मुझे मालूम है कि आर की वोल्टेज I R, सी की वोल्टेज I X C, L की वोल्टेज I X L है। अगर मैं ये सारे magnitude यहाँ सब्स्टिट्यूट करूं तो मेरे करंट और सप्लाई वोल्टेज के साथ एक रिलेशनशिप आ गई है। करंट का स्क्वायर दोनों तरफ से कॉमन रूट से बाहर आई के रूप में आ जाएगा और स्क्वायर रूट में resistance का स्क्वायर और दोनों रिएक्टेंस capacitive reactance और inductive reactance के difference का स्क्वायर आया है और इसको मैं net reactance कहता हूं। और इसकी नेचर यहाँ देखिएगा आप, जो नेट वोल्टेज है रिएक्टिव वोल्टेज वो करंट से लैग कर रही है, कैपेसिटिव नेचर की है, तो ये कैपेसिटिव नेचर का net reactance resistance के साथ पाइथागोरस कैलकुलेशन करके Impedance जेड बना लेता है। और हमें पता है कि एसी circuit में Impedance वो circuit प्रॉपर्टी है जो करंट फ्लो को ओपोज करते समय प्रोपोर्शनल वोल्टेज की डिमांड करती है और वो resistance और रिएक्टेंस के पाइथागोरस कैलकुलेशन से कैलकुलेट हुई है। और यहाँ circuit में आर एल सी तीनों थे लेकिन एल और सी का जो इफेक्ट है उसमें सी की वोल्टेज एल की वोल्टेज से ज्यादा थी, तो जो net reactance voltage आई उससे एक net reactance capacitive reactance और inductive reactance का difference यहाँ आ गया है, वो net reactance resistance के साथ पाइथागोरस कैलकुलेशन करके Z बना रहा है। अगर R पांच ओम है, X बारह ओम है, तो Z तेरह ओम आएगा। तो हम कह सकते हैं कि एक R L C series circuit की तीन पोजीशंस हो सकती है। एक पोजीशन में अगर L की वोल्टेज और C की वोल्टेज बराबर हो तो R L C circuit एक प्योर रेजिस्टिव circuit जैसा बिहेव करता है और उस कंडीशन को हम रिजोनेंस कहते हैं। इसी प्लेलिस्ट की दूसरी वीडियो में हमने R L C series circuit में रिजोनेंस को बहुत डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है। अगर L और C में से L की वोल्टेज C की वोल्टेज से ज्यादा हो तो net reactive voltage inductive nature की आ गई है और हमने इसे ब्राउन कलर से शो किया है ये बताने के लिए कि ये जो रिएक्टिव वोल्टेज है वो circuit करंट से नब्बे डिग्री leading पोजीशन पे आई है। आर की वोल्टेज करंट के सेम phase में होती है। Net reactance voltage और resistance की वोल्टेज एक पाइथागोरस कैलकुलेशन करके जो सप्लाई वोल्टेज और करंट का रिलेशन बनाती है उसमें resistance और net reactance एक impedance बना लेते हैं। वहीं अगर C की वोल्टेज ज्यादा हो, L की वोल्टेज कम हो, तो जो नेट रिएक्टिव वोल्टेज है वो कैपेसिटिव नेचर की हो गई है। हमने यहाँ ब्लू कलर से इसे इंडिकेट किया है और ये नेट रिएक्टिव वोल्टेज अब करंट से लैग कर रही है। तो मैं पा रहा हूं कि मेरी सप्लाई वोल्टेज, चाहे मेरा राइट Angle ट्राइंगल ऊपर आर के साथ net reactance voltage जोड़े या नीचे आर की वोल्टेज के साथ net reactance voltage जोड़े, Pythagoras calculation supply voltage, resistance की वोल्टेज और net reactance की वोल्टेज के साथ सेम रिलेशन रखती है। बस एक फर्क आ रहा है, जब circuit में inductive इफेक्ट डोमिनेट करता है, net reactance inductive nature का है तो करंट लैग करता है, और अगर net reactance capacitive nature का है तो करंट लीड करता है। हमने सीख रखा है कैपेसिटर में करंट लीड करता है। लेकिन आप देखिए चाहे net reactance inductive nature का हो या कैपेसिटिव नेचर का हो, वो बड़े में से छोटे का difference है। और आर और एक्स की पाइथागोरस कैलकुलेशन, चाहे एक्सएल का इफेक्ट ज्यादा हो चाहे एक्सी का इफेक्ट ज्यादा हो, नेट रिजल्ट Z के रूप में एक जैसा बनेगा और Z R और X की पाइथागोरस कैलकुलेशन से दोनों तरह के circuit में एक जैसे आएगा। तो आप पाएंगे कि एक आरएलसी circuit या तो आरएल जैसा हो जाता है या आरसी जैसा हो जाता है और हमारी कैलकुलेशंस सरल हो जाती हैं। तो चाहे circuit में inductive voltage capacitive voltage से ज्यादा हो, चाहे capacitive voltage inductive voltage से ज्यादा हो, जो मेरी net reactance voltage है वो दोनों के difference से जब कैलकुलेट होती है तो वो सप्लाई वोल्टेज के साथ resistance वोल्टेज का relation Pythagoras calculation, triangle चाहे ऊपर बने राइट Angle ट्राइंगल या डायगोनल नीचे बने, एक जैसा रिलेशन रखता है और दोनों circuit में impedance एक जैसा इफेक्ट रखता है। तो हम कह सकते हैं कि impedance एसी circuit का वो रिजल्ट है जो resistance और net reactance की पाइथागोरस कैलकुलेशन से आया है और वो करंट फ्लो के लिए प्रोपोर्शनल वोल्टेज की डिमांड करता है। अब जरा खूबसूरत बात समझते हैं कि L का इफेक्ट और C का इफेक्ट जो दोनों रिएक्टिव इफेक्ट हैं वो एक दूसरे से सब्ट्रैक्ट क्यों होते हैं। Net reactance दोनों inductive और capacitive reactance का difference क्यों है। हम वेवफॉर्म बनाते हैं और करंट को हमने एक reference sinusoidal wave T zero पे जीरो इंस्टेंटेनियस वैल्यू की यहाँ ऑरेंज शेप में दिखाई है। तो हमने देखा कि इंडक्टर की वोल्टेज उससे नब्बे आगे और कैपेसिटर की वोल्टेज करंट से नब्बे पीछे जब हम ड्रॉ करते हैं, और हमने एक ऐसा circuit लिया है जिसमें इंडक्टर की वोल्टेज कैपेसिटर की वोल्टेज से ज्यादा है, V L is greater than V C, तो आप देखेंगे कि हर इंस्टेंट पे इंडक्टर की वोल्टेज अगर पॉजिटिव है तो कैपेसिटर की वोल्टेज नेगेटिव है इस क्वार्टर में, और अगले क्वार्टर में जब इंडक्टर की वोल्टेज ने अपनी पोलैरिटी चेंज की है तो कैपेसिटर के वोल्टेज की भी पोलैरिटी चेंज हो गई है, और एक पॉजिटिव है दूसरा, हर क्वार्टर में आप देखिए एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है। तो हर इंस्टेंट पे आप देखेंगे कि इन दोनों की जो नेट वोल्टेज है वो difference होगी, जैसा कि यहाँ phasor से भी रिप्रेजेंट हो रहा है, phasor vector है और ये दो अपोजिट डायरेक्शन के vector समेशन करते समय सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे। और अगर phasor रोटेट भी हो तो आप देखते हैं कि हर इंस्टेंट पे आप देखिए वी एल और वी सी ऑपोजिट phase में है, वी एल और वी सी इस टाइम इंस्टेंट पे जीरो क्रॉस कर रहे हैं, तो आप देखिए कि वी एल पॉजिटिव से नेगेटिव हो रहा है और वी सी नेगेटिव से पॉजिटिव हो रहा है, लेकिन अभी भी दोनों vector ऑपोजिट phase में है। और आगे के रोटेशन में भी आप देखिए दोनों phasor की ऑपोजिट डायरेक्शन तब भी है जिस समय वोल्टेज नेगेटिव पीक है, उस समय कैपेसिटर की पॉजिटिव पीक वोल्टेज आ रही है। तो हम पा रहे हैं कि इंस्टेंटेनियस वोल्टेज का ये difference phasor के difference से जस्टिफाई होता है। चाहे इंडक्टर की ये ब्राउन वोल्टेज हो या कैपेसिटर की ब्लू वोल्टेज हो, दोनों वोल्टेज इस ऑरेंज करंट वेव से नब्बे डिग्री का phase difference रखती है। जब करंट और वोल्टेज में नब्बे डिग्री का difference होता है तो circuit में ये जो इस तरह के एलिमेंट है इंडक्टर और कैपेसिटर, वो नेट energy कंजम्पशन नहीं करते। ऐसे circuit में एवरेज पावर जीरो होती है। लेकिन जो इंटरेस्टिंग बात है वो ये है कि एल और सी जब circuit में एक साथ होते हैं तो इनकी रिएक्टिव energy स्टोर रिलीज करने वाली जो नेचर है वो ऑपोजिट नेचर है। जरा समझिए, ये पहले क्वार्टर में जब करंट पॉजिटिव है तो इंडक्टर की वोल्टेज पॉजिटिव है, करंट और वोल्टेज का ये जो इंस्टेंटेनियस Magnitude है इसका प्रोडक्ट एक पॉजिटिव पावर इंडक्टर में सोर्स से energy की सप्लाई को बता रहा है और बढ़ते करंट के साथ इंडक्टर energy को स्टोर कर रहा है। उसी समय सप्लाई करंट के इस पहले क्वार्टर में करंट की इंस्टेंटेनियस वैल्यू पॉजिटिव है और कैपेसिटर की इंस्टेंटेनियस वैल्यूज नेगेटिव है, तो करंट और वोल्टेज का ये जो इंस्टेंटेनियस पावर है कैपेसिटर की वो नेगेटिव है। इसका मतलब है कि कैपेसिटर अपनी डिक्रीजिंग वोल्टेज के साथ जो energy रिलीज कर रहा है वो सोर्स को वापस फीड हो रही है और कैपेसिटर और सोर्स के बीच में नेगेटिव पावर का रिलेशन हो रहा है। ध्यान रहे इस circuit में इंडक्टर की वोल्टेज कैपेसिटर की वोल्टेज से ज्यादा थी, तो बढ़ते करंट के समय जो इंडक्टर energy को पॉजिटिव पावर के साथ स्टोर करता है वो energy स्टोरेज का Magnitude घटते वोल्टेज के साथ कैपेसिटर की रिलीज energy से ज्यादा है। तो ऐसी स्थिति में जो कैपेसिटर की energy है वो तो इंडक्टर लेगा ही, और जो difference energy है वो सोर्स से लेगा। तो सोर्स के लिए एल और सी का ये जो कॉम्बिनेशन है वो एक difference reactance की जैसे बिहेव करेगा। यही बात दूसरे क्वार्टर में भी समझी जा सकती है। इस समय करंट पॉजिटिव है अभी भी और डिक्रीज हो रहा है, पर आप देखिए वोल्टेज जो इंडक्टर की है वो नेगेटिव हो गई है और कैपेसिटर की पॉजिटिव हो गई है। तो अब आप देखिए कि कैपेसिटर की पावर पॉजिटिव है और बढ़ती वोल्टेज के साथ कैपेसिटर energy को स्टोर कर रहा है, लेकिन उसी दौरान घटते करंट के साथ इंडक्टर energy को रिलीज कर रहा है। और ध्यान रहे इंडक्टर की magnitude बड़ी है, वो जो energy रिलीज कर रहा है वो ज्यादा है, तो वो energy का कुछ हिस्सा तो कैपेसिटर में स्टोर हो जाएगा और बची हुई सोर्स को वापस चली जाएगी। और आप देखेंगे कि पहले सेक्शन में इंडक्टर ने जो एक्सेस energy सोर्स से ली थी वही energy इसने सोर्स को रिलीज कर दी है। तो इंडक्टर और कैपेसिटर दोनों ने मिलकर नेट energy कंजम्पशन नहीं की है। जिस समय एक energy स्टोर कर रहा है दूसरा रिलीज कर रहा है। अब कैपेसिटर energy स्टोर कर रहा है तो इंडक्टर रिलीज कर रहा है। अभी अगले क्वार्टर में अगर आप देखेंगे तो इंडक्टर उल्टी पोलैरिटी की मैग्नेटिक फील्ड के साथ energy को स्टोर करने लग गया है और कैपेसिटर घटती वोल्टेज के साथ energy को रिलीज कर रहा है और कैपेसिटर की energy इंडक्टर में एक्सचेंज हो रही है और सोर्स के लिए एल और सी का जो कॉम्बो इफेक्ट है वो difference के बराबर एक्ट करेगा। अगर circuit में दोनों विपरीत नेचर के energy स्टोरेज डिवाइस हो, इंडक्टर और कैपेसिटर, तो उनका नेट रिएक्टिव इफेक्ट difference बनकर आता है। आशा है आज की इस लर्निंग वीडियो से R L C series circuit में इंडक्टर और कैपेसिटर के रिएक्टिव इफेक्ट difference क्यों होते हैं ये अच्छी तरह से आपको समझ में आ गया होगा। इसी प्लेलिस्ट की कुछ दूसरी वीडियो की मदद से जब आर एल सी circuit की न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स को आप देखेंगे तो इस सब्जेक्ट की अंडरस्टैंडिंग और ज्यादा अच्छी हो जाएगी। आप अच्छा पढ़ें, तरक्की करें। Have nice time. फिर मिलते हैं एक नई लर्निंग वीडियो के साथ। Thank you very much.